Hello everyone, welcome to cook with Seema. आज मैं आपके साथ एक easy and quick chocolate cake की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जिसे कि हम ओरियो बिस्किट से बस 15 मिनट में बनाकर तैयार कर लेंगे। और इस केक का स्वाद बिल्कुल मार्केट से जो हम चॉकलेट ट्रफल केक लाते हैं बिल्कुल वैसा ही आता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। ओरियो चॉकलेट केक बनाने के लिए सबसे पहले हम जिस टिन में इसे बेक करेंगे उसे ऑयल से अच्छी तरह से ग्रीस कर लेंगे। ऑयल से ग्रीस करने के बाद आप चाहें तो थोड़ा सा मैदा लेकर इसे टिन को डस्ट कर दें या फिर आप बटर पेपर से इसे लाइन कर दें। और बटर पेपर लगाने के बाद एक बार फिर से इसे ऑयल से अच्छी तरह से ग्रीस कर देंगे। टिन हमारा रेडी हो गया है तो इसे हम साइड में रख देंगे। और अब बैटर बनाने के लिए यहाँ मैंने ओरियो बिस्किट के 2 पैक लिए हैं। ये 100 ग्राम वाले 2 पैक हैं। तो इसे खोलकर और हम एक बाउल में ले लेंगे। तो इन 2 पैक में टोटल 20 बिस्किट थे, जिसमें से कि 18 हम बैटर बनाने में यूज़ करेंगे और 2 बिस्किट्स को मैंने डेकोरेशन के लिए रखा है। और अब बिस्किट को इस तरह से खोलकर इसके अंदर का क्रीम हम अलग कर लेंगे, जिसे कि बाद में हम केक को डेकोरेट करने के लिए यूज़ करेंगे, या फिर अगर आप चाहें तो क्रीम के साथ भी बिस्किट का यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने सारे क्रीम अलग कर लिए हैं। और अब इन बिस्किट को 3 से 4 टुकड़ों में हम छोटे छोटे तोड़ देंगे, जिससे कि इसे ग्राइंड करना इजी हो जाएगा। अब इस बिस्किट को हम एक ग्राइंडिंग जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसे ग्राइंड करके इसका फाइन पाउडर हम बना लेंगे। तो बिस्किट को मैंने ग्राइंड कर लिया है। तो अब इसे एक बाउल में हम ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसी समय इसमें हम आधा कप दूध ऐड करेंगे। इसके साथ ही इसमें आधा चम्मच बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे। आप चाहें तो बेकिंग पाउडर की जगह आधा चम्मच इनो का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। बैटर हमारा थोड़ा सा थिक लग रहा है तो 1 चम्मच दूध और ऐड करेंगे और फिर से मिक्स करके इसका हम बैटर तैयार कर लेंगे। तो बैटर की कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह की होनी चाहिए। तो बैटर हमारा रेडी हो गया है। तो अब इसे हम पहले से प्रिपेयर किए हुए टिन में पोर कर देंगे। 2 से 3 बार टैप करके एक्सेस एयर बबल्स रिलीज़ कर देंगे। और अब यहाँ मैंने एक कढ़ाई प्रीहीट होने के लिए रख दिया है। तो मीडियम फ्लेम पर इसे 10 मिनट के लिए गर्म होने देंगे। और उसके बाद ढक्कन हटाकर इसमें एक वायर रैक रखकर और तैयार किए हुए बैटर को हम इसमें डाल देंगे। फिर से कवर करके और मीडियम फ्लेम पर इसे 15 मिनट के लिए हम बेक करेंगे।
15 मिनट हो गया है तो एक बार इसे हम चेक कर लेंगे। स्क्वायर हमारा क्लीन निकला है, it means cake हमारा अच्छी तरह बेक हुआ है। तो इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे और ठंडा हो जाने के बाद अब इसे हम डीमोल्ड कर लेंगे। तो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी cake बनकर तैयार हुआ है। देखने से ही बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लग रहा है। और अब इस cake को हम ऊपर से चॉकलेट गनाश से कवर कर देंगे। चॉकलेट गनाश बनाना बहुत ही इजी है। आप आधा कप क्रीम और 50 ग्राम चॉकलेट को माइक्रोवेव कर लें और उसे अच्छी तरह से मिक्स करके इस तरह से चॉकलेट को उससे कोट कर दें, या फिर आप इसकी जगह इसे न्यूटेला से भी कवर कर सकते हैं। और ओरियो बिस्किट के टुकड़े से इसे डेकोरेट कर देंगे। तो बहुत ही ईज़िली घर में चॉकलेट ट्रफल केक बनकर तैयार है और वो भी हमने इसे बस 15 मिनट में बनाकर तैयार किया है। और अब ये किसी भी सेलिब्रेशन के लिए रेडी है। इसका स्वाद बहुत ही ज़्यादा लाजवाब आता है, तो एक बार इसे आप ज़रूर ट्राई करें। और अब मैं आपको इसे कट करके दिखाती हूँ कि कितना ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी cake बनकर तैयार हुआ है। बच्चों को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है, तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करें। तो आज की अगर ओरियो बिस्किट केक की रेसिपी आपको पसंद आई है तो लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ बहुत जल्द आपसे ऐसी ही नई और इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।